हेलो गाइस, सो कैसा आप लोग? I hope काफ़ी अच्छे होंगे। सो आज की जो मैं लेटेस्ट जो जॉब लेके आया हूँ वो आपके लिए काफ़ी स्पेशल रहने वाले, स्पेशली उन कैंडिडेट्स के लिए जो कैंडिडेट एक permanent work from home job ढूंढ रहे हैं। सबसे अच्छी बात आप लोगों के लिए यहाँ पे ये है कि आप अपनी लोकल लैंग्वेज में यहाँ पे काम कर सकते हैं। जैसे सपोज करो मुझे हिंदी आती है तो मैं हिंदी में काम कर सकता हूँ। अगर आपको बंगाली, उर्दू या और कोई लोकल लैंग्वेज है जिसे आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, तो आप वहाँ पे अप्लाई कर सकेंगे। तो लास्ट टाइम जब मैंने इसकी रिक्रूटमेंट की वीडियो डाली थी तो 100 प्लस कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हो पाए थे। इतना बड़ा जो नंबर है सेलेक्ट हो पाए तो उसके पीछे काफ़ी सारे रीजन रहे। जैसे सबसे पहला रीजन है यहाँ पे इसका एजुकेशन क्राइटेरिया। अगर आप लोग यहाँ पे टेंथ पास भी है तो भी आप लोग एलिजिबल है और आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। सेकंड है यहाँ पे कि आपका एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया। आप चाहे यहाँ पे स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, रिटायर्ड पर्सन है, तो हर तरह का कैंडिडेट यहाँ पे काम कर सकता है। थर्ड जो इसका रीज़न है वो ये है कि बहुत सारे कैंडिडेट बहुत सारी कंपनी पे अप्लाई करते हैं लेकिन कंपनी की तरफ से रेस्पॉन्स नहीं आ पाता, ना ही इंटरव्यू शेड्यूल हो पाता है। तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही अपनी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करोगे तो आपको 24 से 48 घंटे का इसमें टाइम लगेगा आपका जो है प्रोफाइल चेक होने में। उसके बाद आपने जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करोगे, जैसे आपने हिंदी सेलेक्ट की, उर्दू, बंगाली, जो भी आप अपनी लैंग्वेज में काम करना चाहते हैं उससे रिलेटेड आपका टेस्ट होगा, उसमें देखा जाएगा। जैसे मैंने सपोज करो हिंदी पे अप्लाई किया तो मैं हिंदी अच्छे से पढ़ सकता हूँ, लिख सकता हूँ या बोल सकता हूँ, तो वो सारी चीज़ें का आपका टेस्ट होता है। अगर आप वो लोग जो है उस टेस्ट को पास कर लेते हैं तो डायरेक्ट यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, यहाँ पे आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं रहने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पे आपकी पेमेंट स्ट्रक्चर की। तो यहाँ पे आपको जैसे और कोई कंपनी मंथली सैलरी प्रोवाइड कराती है, सेम ये भी ऐसे ही कराएगी, आपका ऑनबोर्डिंग होगा, सब चीज़ें होगी। बट यहाँ पे आपका जो पेमेंट का स्ट्रक्चर है वो आवरली बेसिस पे चलेगा, यानी यहाँ पे आप जितने घंटे काम करोगे उतने घंटे के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको पैसा प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इनका पेमेंट फिक्स है, थ्री डॉलर पर आवर ये आपको प्रोवाइड कराते हैं। अगर मैं इंडियन रुपीस में बात करूँ तो ढाई सौ रुपये पर आवर के बेसिस पे आपको प्रोवाइड कराएंगे। अगर आप लोग चार घंटे काम करते हैं तो वन थाउजेंड रुपये आसानी से कमा सकते हैं, यानी पूरे मंथ का जो है तीस हज़ार रुपये सैलरी आपका बैठ जाएगा। अब यहाँ पे आपको वर्क फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि भाई नाइन टू फाइव की तरह आपको बैठना है, आप सुबह को काम कर सकते हैं, दोपहर को, शाम को, रात को, जब भी आपका टाइम लगे आप अपना जो है टाइम के अकॉर्डिंग यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं भी आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ ताकि और अच्छे से चीज़ों के बारे में आपको बता पाऊँ, समझा पाऊँ कैसे आपकी कंपनी है, क्या आपकी जॉब प्रोफाइल है और कैसे आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स उस पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो वो आपको कंपनी के होम पेज पे लेके जाएगा। तो ये हमारा वी लोकलाइज क्यू का पेज यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, transform your content and data to capture business world wide. तो ये 90 से ज़्यादा कंट्रीज में एक्सपेंड हो चुका है, वहाँ पे काम करता है। इसका काम क्या होता है कि वहाँ की लोकल लैंग्वेज के फ्रीलांसर को उठाना और उनसे काम कराना, क्योंकि कोई भी अगर नई कंपनी किसी नई कंट्री में एक्सपेंड होना चाहती है तो वो वहाँ के कल्चर को समझेगी, वहाँ के एम्प्लॉय को जॉब देगी, तो वो सारा काम यहाँ पे वी लोकलाइज करती है। तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है localization on a global scale with local impact. तो यहाँ पे इसके कुछ पार्टनर्स है। जैसे पहले तो इन्होंने अपना काम बताया हुआ कि हम किस किस चीज़ों में काम करते हैं, localization, translation, AI training, data service, regulatory specialities, workforce solution. तो यहाँ पे इनके कुछ, अ, जो है trusted by brands to deliver result, जिनके लिए यहाँ पे काम करते हैं, जैसे डिज्नी है, डेल है, टीएनटी है, एप्सोन है, इंट्यूट है, ऊबर है। और हाल ही में इसका जो कोलैबोरेशन है वो गूगल के साथ हुआ है, जहाँ पे गूगल और यूट्यूब दोनों के लिए काम करने वाला है। तो नीचे यहाँ पे आप लोग स्क्रॉल करोगे तो ये सारी चीजें आपकी रहेगी, आप इन्हें अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग जो है अबाउट we localise पे यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, इसके नीचे service plus solution, Welocalize companies, world wide location, तो ये सारी चीजें आप देख सकते हैं किन किन कंट्री में ये काम करता है। तो मैं डायरेक्ट इसके कैरियर पेज पे चलता हूँ। तो यहाँ पे आपका कैरियर्स लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे कैरियर्स पे क्लिक करोगे <clears throat> तो यहाँ पे आपका आएगा ट्रांसफॉर्म योर कैरियर। तो यहाँ पे आपको एक्सप्लोर we localise career पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपका पेज एक लोड होगा। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है ज्वाइन our team, यहाँ पे इसके सीईओ वगैरह, फाउंडर, ये सब चीजें मेंशन की गई है, तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक्सप्लोर we localise opportunities पे क्लिक करते हैं। तो जितनी भी आपकी वर्ल्ड वाइड जॉब अपॉर्चुनिटीज होंगी वो सारी आपकी ओपन हो जाएंगी। तो जैसे यहाँ पे, अ, स्काउट जूनियर क्वालिटी कैरियो इजिप्ट के लिए है, कनाडा के लिए है, यूनाइटेड किंगडम के लिए है, ठीक है, अलग-अलग कंट्रीज के लिए यहाँ पे आपकी जॉब आई हुई है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको लोकेशन में इंडिया सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे इसे इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। अ, यहाँ पे इंडिया, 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 ठीक है, मैंने यहाँ पे इंडिया पे सेलेक्ट किया तो हमारी इंडिया से रिलेटेड जितनी भी जॉब्स है वो यहाँ पे हमारी आ जाएगी। अब यहाँ पे आपकी जो प्रोफाइल है वो एज एन डेटा वैलिडेशन में एड्स क्वालिटी रेटर की रहेगी, यानी हमें एड्स देख के रिव्यू करना है कि भाई जैसे सपोज करो एड्स रिव्यूअर का काम क्या होता है कि जैसे मैं अपना यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ, तो अब आपने देखा होगा कि जैसे मैं पार्ट टाइम या फुल टाइम जॉब के रिगार्डिंग वीडियो बनाता हूं, तो मेरे यूट्यूब पे जॉब से रिगार्डिंग ही जो है एड्स चलते होंगे मेरी वाली वीडियो पे, तो उसे भी कोई चेक करता होगा, वही बताता होगा कि भाई ये नौकरी वाला जो है चैनल है, इस पे नौकरी वाला लगाओ। अगर आपने और कोई, अ, जैसे स्टैंड अप कॉमेडियन का देखा होगा उस पर कॉमेडी से रिलेटेड आता होगा, अगर कोई गाना गाता होगा उसकी वीडियो पे सॉन्ग से रिलेटेड या और कोई से रिलेटेड, यानी मैचेबल चीजें आनी चाहिए। तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है एड्स क्वालिटी रेटर बंगाली, यानी ये बंगाली लैंग्वेज वाले के लिए, ये हिंदी वाले के लिए, तमिल के लिए और उर्दू के लिए। तो मैं यहाँ पे आपको एक ओपन करके बताता हूँ, जैसे हमारी ज्यादातर जो ऑडियंस है वो हिंदी की है। तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है एड्स क्वालिटी रेटर हिंदी। अब यहाँ पे आपका लिखा हुआ है रिमोट जॉब, यानी ये परमानेंट आपकी Work From Home Jobs रहेगी, आपको कहीं पर भी जाने की, रिलोकेट होने की जरूरत नहीं है, ये 100% रिमोट ही देती है। Ads quality rater, are you a search engine guru? Can you find what you are looking for with just a few keywords? We have a unique opportunity for you to put your skill to the test. Welocalize needs Hindi speaker in India. तो we localise को जरूरत है इंडिया में हिंदी बोलने वालों की, to help support our client project as an ads quality rater. तो यहाँ पे आपको एड्स क्वालिटी रेटर की तरह काम करना है, यानी फीडबैक देना है कि भाई हम जो एड्स प्लेस कर रहे हैं वो सही जगह है या नहीं है, तो वहां पे हमें रिव्यू करके देना है, और कोई ऐसा काम नहीं है, कोई भी कर सकता है। You will use a unique web based tool. तो आप जो है इन्होंने अपने सॉफ्टवेयर बनाए हुए हैं उस पर आप लोग काम करोगे।
Evaluate search engine advertisement based on project guideline, apply today and start shaping the future of the internet. तो यहाँ पे प्रोजेक्ट डिटेल लिखा हुआ है। सबसे पहली बात कि यहाँ पे आपका टाइटल क्या है, जो आपकी प्रोफाइल रहेगी वो एड्स क्वालिटी रेटर है। लोकेशन यहाँ पे आपकी रिमोट यानी Work From Home जो भी करोगे। अब यहाँ पे आपके काम, मतलब इन्होंने कहा है कि 5 से 20 घंटे तक पर वीक यहाँ पे आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। कर आप ज्यादा भी सकते हैं, लेकिन मिनिमम कम से कम 5 घंटे तो आपको करना पड़ेगा, यानी हर दिन 1 घंटा आपको काम करना पड़ेगा। Pay rate variable based on the complexity of the task, तो जो आपके पेमेंट होगा वो डिपेंड करता है आपके प्रोजेक्ट के बेसिस पे, लेकिन मिनिमम थ्री डॉलर यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। स्टार्ट डेट एसएप, यानी जितने जल्दी आप लोग ज्वाइन कर पाए। एम्प्लॉयमेंट टाइप, यहाँ पे फ्रीलांसर का आपका काम रहेगा। अब यहाँ पे क्या-क्या रिक्वायरमेंट मांगी गई है। सबसे पहली बात फ्लुएंसी इन हिंदी, आपकी हिंदी ही अच्छी होनी चाहिए क्योंकि हिंदी में इन्हें काम कराना है। अब इन्होंने कहा है स्ट्रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश, यहाँ पे आपको इंग्लिश में बोलना नहीं है, बात नहीं करनी है, लेकिन आपको इंग्लिश की जो है नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि ये जो है मल्टीनेशनल कंपनी है, इसके आपके क्लाइंट रहेंगे, कलीग्स रहेंगे। आपने जैसे हिंदी में सारी चीज़ें चेक कर ली तो उन्हें भी तो बतानी पड़ेगी ना, रिपोर्ट बना के देनी पड़ेगी, तो आपको बेसिक इंग्लिश का ज्ञान होना जरूरी है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप इंग्लिश में जीरो हो, ठीक है। Must be located in India, आप इंडिया में रहते हो। Web savvy and able to work in a fast pace environment, reliable computer system and internet connection. अब जैसे कि आपको permanent work from home job दे रहे हैं तो उस पर काम करने के लिए आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर होना चाहिए और एक इंटरनेट की कनेक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए। Ability to follow instruction in English and comply with the project guideline expected by the client. अब यहाँ पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दी जाएगी, हो सकता है वो आपको इंग्लिश में दे तो आपको वो समझ के काम करना होगा। जैसे मैं ये पढ़ के आपको बता रहा हूँ तो इतना आपको आना चाहिए। Must sign a non disclosure agreement to protect client confidentiality. तो यहाँ पे आपको नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट होता क्या है। तो ये मतलब बहुत सारी जो कंपनी होती है अपनी सीक्रेट इंफॉर्मेशन देती है, ठीक है। तो ये आपका नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट में होगा कि आप हमारी कंपनी की जितनी भी इंफॉर्मेशन है अपने पास सेफ रखोगे और किसी को नहीं दोगे, ठीक है। इसका मतलब ये होता है। Must pass a language proficiency test, यानी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जो भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट करते हैं, हिंदी, उर्दू, बंगाली, जो भी। Learning platform and a rigorous quality test design by our client before starting work. तो आ, जो काम करने से पहले आपको वो टेस्ट पास करना पड़ेगा, ये सारा इन्होंने कहा हुआ है। When you join Welocalize you have the opportunity to take your career to the next level, receive steady volume of work and a long term partnership. और यहाँ पे आपको 24 घंटे और, अ, 6 डेज आपको सपोर्ट दिया जाएगा। आपको किसी भी टाइम कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उनके कस्टमर सपोर्ट है, आप उनसे बात कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने लिखी हुई है। अब यहाँ पे अप्लाई फॉर द जॉब पे आपको क्लिक करना है।
जैसे आप लोग यहाँ पे अप्लाई फॉर the job पे क्लिक करोगे तो एक आपका फॉर्म ओपन होगा, यहाँ पे आपका लिखा हुआ है। अगर आप लोग लिंक्डइन चलाते हो तो अपनी प्रोफाइल डाल सकते हैं, अदरवाइज से छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे आपको अपना सीवी अटैच करना है। सबसे पहली बात, आपका जो सीवी है वो डॉक या पीडीएफ की फॉर्म में होना चाहिए और उसका साइज कंप्रेस करके रखना। फिर यहाँ पे आप लोग अपना फुल नेम डालोगे, अपनी ईमेल आईडी, अपना फोन नंबर। फिर यहाँ पे अगर कोई कहीं पे काम करता है, एक्सपीरियंस होल्डर है, वो अपनी कंपनी का नाम डालेगा। अदरवाइज अगर आप लोग फ्रेशर है तो इसे खाली छोड़ दोगे। फिर यहाँ पे आप लोग अपनी लिंक्डइन की प्रोफाइल डालोगे। अगर आप नहीं डालना चाहते तो यहाँ पे एनए डाल दो, क्योंकि जिन पे रेड स्टार बना हुआ है ये ब्लॉक के ऊपर, इसे भरना जरूरी होता है। फिर यहाँ पे GitHub URL, portfolio URL, other website, इसे खाली छोड़ देना, अगर कोई डालना चाहता है तो डाल सकता है। फिर यहाँ पे आपका आता है do you speak Hindi at native level fluency, तो आप अपनी मातृभाषा के लेवल पे हिंदी बोल सकते हैं, तो मैं बोल सकता हूँ आराम से, तो यहाँ पे यस करना है। फिर यहाँ पे आपका लिखा हुआ है this project is paid by the task up to three dollar USD are approximately, would you accept this rate. तो उन्होंने कहा कि थ्री डॉलर पर आपको जो है पर आवर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, तो आप इस रेट से खुश हैं, कंफर्टेबल है, तो यहाँ पे हम यस कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद time commitment, would you be available to work ten hour per week on this project, तो कम से कम आपको एक हफ्ता में दस घंटे काम करके देना पड़ेगा, इससे मतलब इतना तो देना ही पड़ेगा, इससे ज्यादा आप कितना भी कर लो लेकिन कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे भी मैं यस कर देता हूँ। फिर यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है you will be provided with practice simulation material and instruction that will prepare you to the take the final exam. तो इन्होंने कहा है कि हम आपको स्टडी मटेरियल वगैरह प्रोवाइड करा देंगे, अगर आप वो टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो उसे पढ़ के आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे यस कर देंगे। फिर यहाँ पे आपका आता है what other language do you speak at native level fluency. अगर आपको कोई लोकल लैंग्वेज, जैसे मैं जो हिंदी के साथ मैं यहाँ पे इंग्लिश कर देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मुझे इंग्लिश आती है। अगर आपको नहीं आती है नेटिव लेवल पे, जैसे आपको बंगाली आती है या उर्दू आती है तो वो डाल दोगे, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बंगाली, ठीक है, या मैं यहाँ पे मराठी डाल देता हूँ, तो इस तरीके से मैं कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आपका आता है hardware and technology question, do you have a PC और लैपटॉप, तो आपके पास पीसी या लैपटॉप है तो यहाँ पे मैं यस कर देता हूँ। फिर यहाँ पे ads quality rater experience, do you have previous experience as an ads quality rater, कभी आपने इस पे काम किया है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे नो कर दोगे, क्योंकि ज्यादातर ये रिकमेंड फ्रेशर को करते हैं, ये चीज देखी गई है। If yes can you please clarify the tool you use, तो हम जब करते ही नहीं तो यहाँ पे आपको डालने की जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे आपका आता है were you referred by an agency, तो हमें किसी भी एजेंसी ने रेफर नहीं किया, यहाँ पे आप लोग नो करोगे। तो यहाँ पे you if you were referred by someone associate with Welocalize please enter their email address, otherwise write NA, तो यहाँ पे आपको एनए ही लिखना है, ठीक है, इस तरीके से आपको एनए लिखना है। अब आप यहाँ पे डायरेक्ट नीचे आओगे, where did you find this opportunity, आपको इस अपॉर्चुनिटी के बारे में कैसे पता चला, तो यहाँ पे आप लिख दोगे we localize, we localize website.
Welocalize Q website, इतना आपको यहाँ पे लिखना है। फिर यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, अपना कवर लेटर, कवर लेटर मतलब 6-7 लाइन में होता है कि जो कि आपके बैकग्राउंड को और आपके रिज्यूम को ऐसे, अ, प्रेजेंट करता है कि आप इस जॉब के लिए परफेक्ट मैच है। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अदरवाइज से खाली छोड़ देना। नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पे आपको जेंडर भरना है, जेंडर मेल है फीमेल है जो भी है वो आप यहाँ पे कर दोगे। फिर यहाँ पे रेस, हम जो है एशियन है तो यहाँ पे आप देख लेना एशियन ये रहा, अ, कहाँ पे है, डिक्लाइन टू सेल्फ आइडेंटिफाई कर देना, कोई फर्क नहीं पड़ता। Veteran status decline to self identify. अगर आप लोग इससे जुड़ी अपडेट लेना चाहते हैं तो आप इस पर टिक कर सकते हैं, अदरवाइज से खाली छोड़ देना। I am human पे आप लोग क्लिक करोगे, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका कैप्चा आएगा, जैसे please click each image containing a hockey match. तो हॉकी मैच कहाँ कहाँ पे हो रहा है, यहाँ हो रहा है, यहाँ हो रहा है, और, अ, ये तो ये भी है, ये भी है, बस यही हो रहा है। और हम यहाँ पे, हम्म, एक यहाँ पे, और मैं यहाँ पे इसे वेरीफाई कर देता हूँ। वेरीफाई हो गया I am human, और सबमिट एप्लीकेशन आप कर दोगे। इतना काम आपका रहेगा। तो इसका जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी इशू है, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो, जो लोग इस चैनल पे नए आए हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं रोजाना 3 से 4 न्यू जॉब अपडेट्स लेके आता हूँ that can be helpful in your career growth. And last में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है एंड शेयर करना है। So thanks for watching this video, thank you.